जी हाँ, तो खोल लिए अपने अपने टेलीविज़न सेट्स, शुरू हो गया वो exitpoll का मेला, जो कि एक दिन के लिए काफ़ी अच्छा मनोरंजन मिल जाता है सारे न्यूज़ चैनल्स को, आप लोगों को अकोमोडेटेड रखने के लिए, बिजी रखने के लिए, जब तक कि रिजल्ट नहीं आ जाते। exitpoll में अभी कई लोगों ने शायद अभी तक हो सकता बता दिया हो आपको कि हरियाणा में क्या होने वाला है। सबकी नज़र इस वक्त हरियाणा चुनावों पर ज़्यादा है, कुछ ने नहीं बताया है, आखिर के लिए रखेंगे ताकि आप ज़्यादा देर तक उनके टेलीविज़न सेट तक ग्लूड रहें। कुछ न्यूज़ वेबसाइट्स के हवाले से मैं आपको बता देती हूँ कि क्या बोला जा रहा है exitpoll पे, लेकिन मैं आपको बोलूँगी ठंड रखिए, इंतज़ार कीजिए सिर्फ चुनावों के नतीजों का, क्योंकि ये भी देखने वाली बात है कि हरियाणा के जो exitpoll है पिछली बार किस तरह के इन लोगों ने आपके सामने रखे थे और उसका फिर नतीजा क्या हुआ था। सब लोग बहुत ही एकदम मेजॉरिटी भारतीय जनता पार्टी को देते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन कैसी हंग असेंबली थी वो आपको पता ही है। और इसी तरह के ट्रेंड्स आपको exitpoll के जरिए दिखाते रहे हैं, लेकिन फिर आप हर बार फंस भी जाते हैं। मेरा तो कहना यही है कि हमेशा रिजल्ट्स का इंतज़ार कीजिए। लेकिन वहीं देखिए, अभी मैं आपको इस वक्त बता देती हूँ कि कैसे इंडियन एक्सप्रेस कहता है कि haryanaexitpoll रिजल्ट 2024 लाइव की अपडेट बताते हुए कि Congress projected to make a comeback in Haryana after a decade. एक दशक बाद कांग्रेस कमबैक कर सकती है, ऐसा कहा जा रहा है। वहीं एनडीटीवी के पोल ऑफ पोल्स के मुताबिक Congress is set to make a comeback in Haryana after a decade with 49 to 61 seats. बहुत बड़ी रेंज है ये, 49 टू 61 सीट्स की रेंज एनडीटीवी का पोल ऑफ पोल्स बता रहा है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए बताया जा रहा है 20 से 32 सीटों की रेंज एनडीटीवी के पोल ऑफ पोल्स में। वहीं मनी कंट्रोल के हवाले से मैं आपको बताती हूँ, जो कि जम्मू कश्मीर में दिखा रहा है कि आईएनसी प्लस जो है वो 40 सीट्स लेकर आएगा, भारतीय जनता पार्टी 26, पीडीपी 7 और अन्य के खाते में आएंगी 17 सीटें। वहीं हरियाणा के लिए वो बता रहा है, जहां पर मेजॉरिटी मार्क है 46 सीटों का, वहां पर भारतीय जनता पार्टी के खाते में 24 सीटें बता रहा है, कांग्रेस के खाते में 58 सीटें, जेजेपी प्लस की खाते में 2 सीटें। यही वो जेजेपी है जो कि पिछली बार किंग मेकर के रूप में थी हरियाणा में और इस बार उसको सिर्फ 2 सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं और वहीं पर जो अन्य है उसके खाते में 4 सीटें। वहीं देखिए, दैनिक भास्कर का कहना है कि हरियाणा में कांग्रेस को 44 से 54 के बीच सीटें आ सकती हैं और वहीं भारतीय जनता पार्टी को 19 से 29 के बीच सीटें आएंगी और उतने में ही भारतीय जनता पार्टी सिमट जाएगी। 10 साल के बाद ज़्यादातर जितने भी exitpoll हैं वो कांग्रेस के ही कमबैक की बात कह रहे हैं हरियाणा में ख़ास तौर पर। वहीं मिंट के हवाले से भी मैं आपको बता दूं, एक चीज़ इसमें देखने वाली बात है ख़ास तौर पर कि पिछली बार इन्होंने किस तरह के प्रोजेक्शंस दिए थे। exitpoll के प्रेडिक्शन देखिए पिछली बार क्या थे। BJP के लिए प्रेडिक्ट किया गया था कि इसको 43 सीटें आएंगी, आईएनएलडी को प्रेडिक्ट किया गया था 27 सीटें आएंगी, कांग्रेस को 13। मतलब किसी भी पोलस्टर ने कांग्रेस के लिए 15 सीटों से ज़्यादा प्रेडिक्ट नहीं किया था।
ये मैं 2014 के बारे में बता रही हूँ। तो वहीं जब 2019 में चुनाव हुए थे हरियाणा में, तो उस वक्त के exitpoll के हवाले से मैं आपको बताती हूँ, मिंट के हवाले से बता रही हूँ मैं आपको कि BJP को बताया गया था कि मेजॉरिटी मार्क क्रॉस करते हुए एवरेज करेगा 60 सीटों पर और उसके बाद फिर कांग्रेस होगी जो कि थोड़ा सा ज़्यादा होगा 2014 के कंपैरिजन में 18 सीटों पर। और वहीं चार पोलस्टर्स थे जैसे कि टाइम्स now, news x, Polstrat, जिन्होंने फोरकास्ट किया था भारतीय जनता पार्टी के लिए 70 सीटें। अब 2019 के exitpoll में India Today, Axis My India ने थोड़ा सा बेटर रिजल्ट आपके सामने रखा था और प्रिडिक्ट किया था 38 seats for the BJP and 36 for Congress, while other pollsters either overestimated the BJP और अंडर एस्टिमेटेड कांग्रेस। लेकिन फिर रिजल्ट कैसे रहे थे फाइनल वो आप देख लीजिए। भारतीय जनता पार्टी ने 40 सीटें जीती थी, जहां कुछ उनको 60 और 70 के आसपास बता रहे थे, यानी अपनी पहले की सीटों से 7 सीटें और नीचे। और वहीं कांग्रेस ने 31 सीटें जीती थी, जिसको बहुत लोग अंडर एस्टिमेट करते हुए अपने exitpoll में बता रहे थे। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी भारतीय जनता पार्टी, जिसने अपने जेजेपी अलाय के साथ सरकार बनाई थी और साथ ही साथ Independent एमएलएज के साथ। लेकिन किस तरह से देखिए exitpoll आपको सिर्फ नचा कर रखते हैं उस दिन पर। अब इतने दिन इंतज़ार कर लिया होता है, इसलिए मेरी तो हमेशा से आप लोगों के लिए यही अपील होती है कि किसी भी exitpoll पे, जो मैंने आपको भी बताया, चाहे इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से, दैनिक भास्कर, जो भी है, ठीक है, बता रहे हैं वो लोग आपको किस तरह के exitpoll हैं, इनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि असली जो रिजल्ट होता है वो तो पूरी जनता जितने जितने 61% के आसपास 5 बजे तक जो टर्नआउट था उसके हिसाब से जो आया होगा वही होगा। अब उस पूरे सभी लोगों से तो सब लोग पोलस्टर्स जाकर बात कर नहीं सकते हैं, पहली चीज़। कितने लोग उनको कितनी बातें सही बताते हैं, किस समय पर उनसे आपने सर्वे किया और क्या उनका जो फैसला है वो पोलिंग होते होते बदला, ये सारे चीज़ें होती हैं। कई लोग तो उल्टा भी बताते हैं, ठीक से बताते नहीं। और यहाँ तो ये हरियाणा है, खुलकर शायद ही बताएं आपको। आपको पता ही है हरियाणा में किस तरह से कोई एक बात पूछी जाए तो उसका जवाब भी कैसा टेढ़ा मेढ़ा आपको मिलता है, you all know about that. तो इंतज़ार कीजिए सिर्फ नतीजों का। लेकिन ऐसा लगता है कि न्यूज़ चैनल्स पर भी बहुत हद तक घुमा फिरा के उल्टे सीधे exitpoll शायद बताना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जिस तरह से एंटी इनकम्बेंसी हरियाणा में देखने को मिल रही थी, कम से कम हरियाणा के लिए कहा जा सकता है, भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत अच्छे नतीजे तो नहीं आने वाले हैं। लेकिन हाँ, जम्मू और कश्मीर में किस तरह का नतीजा आएगा ये देखने वाली बात है, क्योंकि 370 जो हटाया था भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में, उसके बाद पहली बार चुनाव हो रहा है। 5 साल लग गए चुनाव होने में, और उसके बाद कैसा नतीजा भारतीय जनता पार्टी के लिए आता है और फिर बाकी पार्टियों के लिए आता है, ये सबसे दिलचस्प इस वक्त इस चुनाव में होने वाला है। Wait for the right day, for the right moment and for the right results. Satyameva Jayate.